अलो दोस्तो इलेक्ट्रिक स्कूटर की भारत में खूब बिक्री हो रही है और हल ही के महीनों में कई कमपानियों ने किमतों में भारिक कटवती करके और जादा इलेक्ट्रिक स्कूटर की तरफ आकरसित किया है दोस्तो आज हम बात करेंगे भारत में बिकने वारे पांच इल तो फिरंस अगर हम बात करें नंबर वन की तो नंबर वन पे Ola S1 Pro आती है और Ola S1 Pro प्रीमियम Ola Electric स्कूटर में आती है इसकी एक सोरूम प्राइस की बात करें तो एक लाग 30,000 रुपे है और इसमें बड़ा बैटरी पैक लगता है जिसे एक वार फूल चार्ज करने के बाद 155 किलोटरी की रेंज देने में सक्षम है बाद बाकी Ola S1 Pro को टॉप स्पीड मिल जाती है एक सो बीच किलोमोटर प्रति घंटे की और इसकी बैटरी को फूल चार्ज करने में सारे 6 घंटे का समय लगता है नंबर टू की बात करें तो TBS Motor Company की बेस्ट सेलिंग इलेक्रिक अ प्रति घंटे है और इसके फूल चार्ज करने के बाद 100 किलोमोटर की रेंज देने में सक्षम है नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन पर आती है बजाज आटो इलेक्रिक बजाज आटो इलेक्रिक की चेतक की एक सो रूम प्राइस 1,15,000 रुपे से लेकर 1,44,000 रुपे इसकी बैटरी को फूल चार्ज करने में 4 से 5 घंटे का समय लग जाता है नंबर 4 पर आता है एथर एनरजी एथर एनरजी की टॉप सेलिंग मोडल एथर 450X की एक सो रूम प्राइस जो है वो है 1,26,000 रुपे से लेकर 1,29,000 रुपे तक इसकी बैटरी को फूल चार्ज करके 150 चार्ज किलोमेटर तक की रेंज हासिल कर सकते हैं वही एथर की 450X की टॉप स्पीड की बात करें तो 90 किलोटर प्रती घंटी की टॉप स्पीड दे देती है फूल चार्ज होने में लगबग 5 घंटे 45 मिनट समय लगते हैं नंबर 5 पर आती है हीरो वीडा वीवन प्रो हीरो हीरो वीडा वीवन प्रो की वीडा प्रो की एक सो श्यार्ड रॉपराइस की बात करें तो 140,000 रुप है इस अस्कूटर की टॉप सबस्ट बेस्ट इलेक्रिकर स्कूटर है तो फ्रेंट्स ये जानकारी आपको कैसी रगी कमेंट वाक्स में जरूर लिखिएगा थैंक यू धन्यबाद बाबाई